नाज़कर दोस्तों डी फाइव चैनल हिंदी देख रहे सभी दर्शकों का मैं ध्रमेंदर संदू स्वागत करता हूँ गर्मियों के मौसम में कई परकार के फल बाजार में मिलते हैं जो सेहत के लिए बेहद फाइदे मंद होते हैं इन फलों में पाये जाने वाले पौशक तत्व शरीर को पौशन परदान करते हैं आज हम आपको एक ऐसे फल के औशधिय गुनों के बारे में जानकारी देंगे वह गुनकारी फल है आलू बुखारा आलू बुखारा रोसे सवनस पती परिवार से समंदित रसदार और मुलाइम फल है ये पौशक तत्वों खनीज पदार्थों वह एंटी आक्सिडेंट से भरपूर फल है और शधिय गुनों से भरपूर स्वादिष्ट वह पौश्टिक फल आलू बुखारे में फाइबर विटामिन A वा C के साथ ही आईरन, पोटेशियम, कैल्शियम और मैगनिशियम तत्तों भी परियापत मातरा में पाये जाते हैं इसके लावा इसमें विटामिन D, विटामिन B6 और विटामिन B12 भी होता है आलू बुखारा खाने के फाइदे पेट को करे साफ पेट की समस्याओं में आलू बुखारा लाबकारी है क्योंकि ये फाइबर का अच्छा स्रोत है इसके सेवन से पेट आसानी से साफ होता और कब्ज की समस्याओं भी दूर होती है साथी पेट के अन्य समस्याओं में भी फाइदा होता है खून की कमी को करे दूर आलू बुखारा में आयरन पाया जाता है आयरन शरीर में लाल रख्त कोशिकाओं के निर्मान में सहयता करता है इसलिए शरीर में खून की कमी को पूरा करने के लिए वा एनेमिया की कमी से बचने के लिए आप नेमित रूप में आलू बखारा खा सकते हैं बढ़ती उमर के प्रभाव को करे कम बढ़ती उमर के प्रभाववा लक्षनों को कम करने में भी आलू बखारा सहाइक सिद होता है। इसमें मौजूद विटामिन E, बीटा कैरोटेन, एंटी आक्सिडन्ट और फैटी एसेड उमर बढ़ने की प्रक्रिया को धीमा करने में मदद करते हैं। इन तत्वों की कमी से उमर बढ़ने के लक्षन जैसे जुरनी आदी दिखाई देने लगती हैं। ये तत्व मृत कोशिकाओं को हटाते हैं और नई कोशिकाओं के निर्मान में सहायता करते हैं। यादास्ट को बढ़ाई। आलू बखारा खाने से यादास्ट भी बढ़ती है। इसमें पाए ज बखारा पर की गई शोद में पाया गया है कि आलू बखारा में फाइटो नाइटरेट नामक तत्व पाया जाता है। इस शोद में ये तत्वे सामने आये हैं कि ये तत्व ब्रेस्ट कैंसर के सेल्स को नश्ट करने में सहायकसित होते हैं। आलू बखारे में मौजूद तत दिल के रोगों से करता है बचाव दिल को सेहत्मद रखने के लिए नेमेत रूप में आलू बखारा खाने से फायदा होता है आलू बखारा में मौजूद एंटी ऑक्सिदेंट फाइबर वा अन्य गुन कारी तत्र दिल के रोगों से बचाव करते हैं जिसके चलते कॉलेस्ट आलू बखारे में आईरन के साथ ही फॉलिक एसिड भी पाया जाता है इसलिए महिलाओं के लिए भी इसका सेवन लाबकारी है फॉलिक एसिड वा आईरन महिलाओं में खून और हीमोगलोविंस तर को सही रखता है जिससे मासिक धर्म के दौरान होने वाले दर्द में आराम मिलता है गर्बती महिलाओं के लिए है लाव कारी गर्वती महिलाओं के लिए भी अलू बिखारां लाव कारी है अलू बिखारे में मौजूद मैगनेशियम से इस दAd aguhran महिलाओं के शरीर की मास पेश्यों को आराम मिलता है साथ इसमें पाया जाने वाला फॉलिक एसिड वा आईरन खून की कमी नहीं होने देता और विटामिन सी भी गर्वावस्ता के समय दस्त और पेट में उठने वाले मरोड से राहत दिलाता है चाहे आलुबखारा गर्वती माहिलाओं के लिए फायदे मंद है फिर भी इसके सेवन से पहले एक बार डॉक्टर की सलाँ जरूर लें मदूमे के खत्रे को करे कम मदूमे के रोगियों के लिए भी आलुबखारा फायदे मंद है इसमें गलाइसेमिक इंडेक्स बहुत ही कम मातरा में पाया जाता है जिससे बलड शूगर का लेवल नियंतरन में रहता है इसके सेवन से टाइप टू मदू में होने का खत्रा कम हो जाता है लेकिन फिर भी शूगर के रोगि इस फलका सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें पुर्षों के यौन स्वास्ते में करे सुधार आलु बखारे का सेवन पुर्षों के लिए भी विशेश गुनकारी है पुर्षों के यह उन्स वास्थे में अलू बखारा सुधार करता है साथ ही शुक्रानू के गुनवत्ता में भी सुधार होता है सो दोस्तो यह थी आलू बखारे के औशधिये गुरों से जुड़ी जानकारी ऐसी जानकारी लेकर फिर हाजिन होंगे जुड़े रहिए डी फाइव चैनल हिंदी के साथ